Hello everyone, most welcome in my channel. आज की इस वीडियो में chest-38 size का ब्लाउज़ की मैं कटिंग बता रही हूँ, तो किस तरीके से करते हैं समझ लेना। और ये हमेशा अच्छे से कटिंग होएगी। कभी-कभी कहते हैं कपड़ा छोटा पड़ जाता है, स्लीव्स पूरी नहीं पड़ती, तो सब चीज़ 80 सेंटीमीटर कपड़े में मैं आपको समझाऊंगी। देखिए ये मेरे पास 80 सेंटीमीटर फैब्रिक है, जितना नॉर्मल पीस मार्केट में मिलता है वही है। बड़ा साइज़ की कटिंग करेंगे उससे पहले कपड़े को जो रॉन्ग साइड है अपनी तरफ करना है, यानी कि ऊपर की तरफ कर लेना। और जो कन्नियाँ होती हैं उसको ऊपर नीचे करके रखना है, यानी कि ऊपर आना चाहिए, ऊपर नीचे की जो कन्नी होती है, स्टिचिंग पार्ट जो होता है। और चेस्ट का चौथा हिस्सा करके 1.5 या 2 इंच आपने मार्जिन ले लेना है अपने अकॉर्डिंग। ब्लाउज़ की टोटल लेंथ 14 है, प्लस 1 इंच एक्स्ट्रा मार्जिन लेंगी, ठीक है। और सीधा लाइन ड्रॉ कर देंगी। शोल्डर का निशान आप जब लगाएंगे अपने बैक नेक के अकॉर्डिंग लगाना है। देखिए 15 इंच आ गया है, तो से-, 14 इंच है, 14 का हाफ करेंगे 7 इंच, और उसमें 1.5 इंच मैंने माइनस करा तो 5.5 इंच शोल्डर ले लिया है मैंने। और आर्म होल में यहाँ पे 6 इंच ले रही हूँ, ठीक है। उसके बाद देखिए आर्म होल भी मैंने यहाँ पे 6 इंच पे निशान लगा दिया है। जितना 5.5 ऊपर से लिया था नीचे से भी 5.5 लेकर एक बॉक्स क्रिएट करेंगे। उसके बाद गले की चौड़ाई 2 इंच यहाँ पे ले रही हूँ और इसकी लेंथ है यहाँ पर 8.5, हाफ इंच एक्स्ट्रा और 2.5 इंच आगे से राउंड शेप देना है। ये आप अपने अकॉर्डिंग राउंड शेप दे सकती हैं, आप चाहो तो 2 इंच की, 2.5 इंच की, गले की जितना चौड़ाई रखना चाहती हैं दे सकती हैं। आप चेस्ट का चौथा हिस्सा करेंगी, जैसे 38 है तो 38 का चौथा हिस्सा 9.5 निकलता है, तो इंची टेप को ऐसे फोल्ड करके आप चौथा हिस्सा निकाल सकती हैं। और उसके बाद अपनी वेस्ट का 32 है, 16, 16 का आधा 8 और 1.25 इंच की मैं यहाँ पर Tucks ले रही हूँ, ये फिटिंग के लिए इंपॉर्टेंट होती है। और 1.5 या 2 इंच का मार्जिन आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं और स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेना है। बैक में 1.5 इंच की गोलाई आती है, ठीक है। आपने ये चीज़ ध्यान रखनी है, गोलाई आपने अच्छे से देनी है। अगर गोलाई अच्छे से नहीं आएगी तो ब्लाउज़ कितना भी अच्छा स्टिचिंग कर लो, सारा शोल्डर गिर जाएगा और फिटिंग भी अच्छे से नहीं आएगी। उसके बाद अपना फिटिंग वाले निशान से स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करना है। उसके बाद जितना भी आपका स्टिचिंग फिटिंग वाला है उसको इंची टेप को डबल फोल्ड करके आपने अपने यहाँ पर Tucks का निशान लगाना है और लेंथ में भी उतना ही लेना है जितना डबल फोल्ड करने पर आया है। अब देखो 1.25 इंच है तो हाफ हाफ इंच में 1 पॉइंट ज़्यादा आप Tucks का लेंगी दोनों तरफ और इस तरीके से तिरछी लाइन आपने ड्रॉ कर देना है। उसके बाद थोड़े से शोल्डर डाउन करने हैं, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। ये इसलिए करते हैं क्योंकि हम लेडीज़ के शोल्डर थोड़े डाउन होते हैं। और यहाँ से कटिंग कर दीजिएगा।
कटिंग करने के बाद आप अपने Tucks पे कट का निशान और फिटिंग वाले निशान पे कट का निशान ज़रूर लगाइए, ये इंपॉर्टेंट होता है। और इसको अपने बैक साइड यानी कि दूसरी साइड डैब डैब करके दूसरी तरफ भी निशान बना लीजिए, ठीक है। इस तरीके से आपका जब स्टिचिंग करेंगी तो ऊपर नीचे Tucks नहीं आएगी, इंपॉर्टेंट है। अपना नेक की भी कटिंग कर लीजिए और अच्छे से शेप दे दीजिए। अब फ्रंट की कटिंग करनी है तो फ्रंट की कटिंग करने के लिए हाफ इंच एक्स्ट्रा लेना है, जितना भी है आपका दे दिन की हाफ इंच एक्स्ट्रा लेंगी, यानी कि और यहाँ से आपने हाफ इंच छोड़ेंगी हुक और आई के लिए। हुक और आई के लिए यहाँ पे मार्जिन हमें चाहिए होता है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। देखिए जैसे ब्लाउज़ की लेंथ है फोर्टीन, तो फ्रंट में हम डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेते हैं Simple Blouse में। तो यहाँ से मैंने पहले सही से बिछाया, शोल्डर पर निशान लगाया और हाफ इंच नीचे से निशान लगाएंगी, ठीक है। यह नीचे हाफ इंच लेना है और शोल्डर पर एग्जैक्टली वैसे निशान लगाने जैसे है। अब थोड़ा सा शोल्डर आप डाउन करिए नीचे की साइड, क्योंकि यहाँ पे Tucks का निशान लगाना है। जब हम स्टिच करते हैं तो Tucks हमारी इधर आती है आर्म होल की साइड, ठीक है। तो सेम टू सेम आपने यहाँ पर निशान ड्रॉ करना है जैसे है। एक चीज़ और बता दूँ, अगर आपके शोल्डर गिरते हैं तो आपने क्या करना है, आपने शोल्डर कम ही लेना है, तीरा जो होता है कम ही लेना होता है, यानी कि कितना लेना है वो बता दी। दो इंच मैंने आगे से लिया है, जितना बैक में लिया था उतना फ्रंट में लेंगे। साढ़े सात इंच लेंथ ले रही हूँ, हाफ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन और ढाई इंच की यहाँ से गोलाई देंगे। ये इसलिए देते कि थोड़ा सा राउंड शेप आए, ठीक है। और यहाँ पे आपने हल्का सा राउंड शेप देना है इस तरीके से, और अंदर से आप हाफ इंच छोड़ते हुए आपने हाफ इंच जितना यहाँ पे आपने गोलाई देनी है। देखिए यहाँ फिटिंग का निशान लगा लीजिए और यहाँ से आपने हाफ इंच अंदर की गोलाई देनी है और अपना वेस्ट नापिए, उतना ही नीचे का निशान आपने लगाना है। जो थर्टी टू है उसका चौथा हिस्सा कितना निकल गया, आठ इंच, तो आठ इंच और सवा इंच Tucks का निशान है और डेढ़ इंच का यहाँ पे मैंने मार्जिन ले रखा है। अभी इन निशानों को आपने ना अच्छे से मिलाना है और यहाँ पर आपने शेप अच्छी देनी है। फ्रंट में हमेशा अंदर की तरफ हाफ इंच की छटाई करनी पड़ती है ब्लाउज़ में, इस तरीके से। अब आपने थोड़ा सा शोल्डर डाउन करना है, ऑलरेडी शोल्डर डाउन थे इसलिए मैं इसमें नहीं कर रही हूँ, बत, बता रही हूँ। इंची टेप को फोल्ड करते हुए आपने अपने Tucks का निशान लगाना है। तो साढ़े नौ पे Tucks से हाफ इंच मार्जिन लेते हुए चलेंगे, दस इंच पे निशान लगाएंगी, दो इंच लेंगी क्योंकि बड़ा साइज़ है, थर्टी एट साइज़, अगर थर्टी सिक्स से ऊपर का बनाती तो दो दो इंच की Tucks लगेगी तीनों साइड, और आर्म होल की साइड ढाई इंच की Tucks लगेगी।
यहाँ भी दो इंच की Tucks लगेगी नीचे की साइड, तो तीन Tucks दो इंच की हो गई और आर्म होल की साइड से ढाई इंच की Tucks हो जाएगी। और इसमें ऐसे स्ट्रेट लाइन ड्रॉ आपने करना है सभी जगह। ऐसे राउंड शेप आना चाहिए क्योंकि ये फुला हुआ हिस्सा होना चाहिए। जब हम Tucks का पॉइंट अच्छा नहीं लगाएंगे तो ब्लाउज़ भी अच्छा नहीं सिलेगा। अब हाफ इंच में एक पॉइंट ज़्यादा आपने यहाँ पर दोनों तरफ से लेना है, जैसे आपने बैक में लिया था। बैक और फ्रंट की नीचे की बॉटम की Tucks सेम ही होती है, अलग नहीं लगती है। अब इसकी कटिंग करके निकाल लीजिए सारा पार्ट्स। फ्रंट की भी छटाई करिए और इन पे मार्जिन जहाँ पे भी है नेक की भी कटिंग करिए। अब सब में Tucks के पे भी कट के निशान लगाइए, जितने भी Tucks आपने बनाई है उस पर कट पे निशान लगाइए और चौक से डार्क करके दूसरी साइड निशान ले लीजिए। अब अपना हुकाई पट्टी के मार्जिन जहाँ से लिया था वहाँ से कटिंग करके खोलिए, क्योंकि वो खुला हुआ हिस्सा होता है। अब हुकाई पट्टी के लिए हमें कपड़ा चाहिए तो तीन इंच में ले रही हूँ और दूसरी साइड दो इंच। जहाँ से तीन इंच ले रही हूँ वो हमारी आई के लिए ले रही हूँ और दो इंच हमारा हुकाई के हुक के लिए ले रही हूँ। तो इसे कपड़ा को कटिंग करिए और कटिंग करके निकाल लीजिए। अब आपने क्या करना है, नीचे की पट्टी के लिए भी फोल्डेड के लिए भी लेना है, तो मैंने सवा सवा एक इंच जितना पट्टी निकाल ली है। ये कटिंग करके नीचे की पट्टी आ गई है हमारी। आप स्लीव्स की कटिंग करेंगे, स्लीव्स को ऐसे डबल फोल्ड में करना। देखिए कपड़ा भी हम पर बच गया है ना कितना सारा, तो इसमें स्लीव्स भी अच्छे से निकल जाएगी। लेंथ में नहीं निकलेगी लेकिन हाँ हमारी ब्रॉडनेस में भी स्लीव्स सही निकलेगी। तो कपड़े को ऐसे डबल फोल्ड में करिए, Four लेयर में कपड़ा हो जाएगा। लेंथ का निशान लगाइए, साढ़े छः इंच, छः इंच लेंथ है, एक इंच मार्जिन ले रही हूँ, नीचे से हाफ इंच फोल्ड चला जाएगा और हाफ इंच ऊपर से आ जाएगा। तो अपना जो भी गुलाई है यहाँ पर मैंने सवा छः इंच लेकर स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करा है और जितना भी ऊपर से हाफ लेना है, देखिए जैसे कि यहाँ से एकदम सेवन इंच है, उसको इंची टेप को डबल फोल्ड करके आपने इसमें स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करना है हाफ करके। अब अपना देखिए यहाँ से मार्जिन डेढ़ इंच का मैंने लिया है, तो आप यहाँ से डेढ़ इंच का नीचे से भी लोगी, ठीक है। जितना आप ब्लाउज़ में मार्जिन ले रहे हो उतना अकॉर्डिंग देख के चलना है आपने।
ठीक है। और जितना गोलाई है उसमें अपना मार्जिन लीजिए और उसमें एक इंच एक्स्ट्रा ऊपर से ले लीजिए। इसकी यहाँ पर सवा छः इंच था तो यहाँ पे मैंने सवा सात इंच, एक इंच एक्स्ट्रा लेना है और यहाँ से डेढ़ इंच इतना मार्जिन लेना है। अगर आपको स्लीव्स कटिंग करते हुए डाउट होता है तो आर्म होल को ऐसे नाप लो, नाइन इंच आ रहा है, है ना, तो हाफ इंच कम लेना है, यानी कि साढ़े आठ इंच इतना आपने लेना है, क्योंकि ऊपर के शोल्डर की सिलाई में चला जाता है। तो साढ़े आठ इंच आप यहाँ से लेंगी, ठीक है। नाप लीजिए अच्छे से, साढ़े आठ इंच आपने लेना है। अगर आपको लग रहा है कि साढ़े आठ इंच जब हम स्टिचिंग करते हैं तो क्या होता है, गहराई आती है तो स्लीव्स क्या होती है, फैल जाती है। तो मैं भी आपको समझाती हूँ, सबसे पहले जो भी आपका एक्स्ट्रा मार्जिन है उसको कटिंग करके निकाल लीजिए। अब यहाँ से आपने थोड़ा सा माउंटेन वाली शेप देनी है, इस तरीके से माउंटेन वाली शेप दोगी। उसके बाद आपने क्या करना वो चीज़ ध्यान से देखिए। अब आपने नीचे की शेप देनी है इस तरीके से, एकदम स्ट्रेट नहीं देनी, थोड़ा सा देना। अब इसे नापो ये कितना आ रहा है, ये देखिए यहाँ पर नाइन इंच आ रहा है, लेकिन ये तो ज़्यादा बढ़ गया है ना, तो आपने हाफ इंच कम करना है, यहाँ से साढ़े आठ इंच जितना लेना है और यहाँ से आपने शेप दे देनी है। ये स्लीव्स का अगर आपको कटिंग करते वक्त दिक्कत आती है, स्लीव्स छोटी पड़ जाती है, तो ये मेथड अपनाओ और उसके बाद फिर नापो कि साढ़े आठ इंच मुझे चाहिए, साढ़े आठ इंच आ रहा है या नहीं आ रहा है, तो साढ़े आठ इंच परफेक्ट आ गया, ठीक है। ये फिटिंग वाले नाप से आपने नापना है और इसकी कटिंग इस तरीके से करनी है। आपने कटिंग शेप अच्छे से स्लीव्स की देनी है और इस पर कट का निशान लगाइए, जो भी आपका गोलाई का मार्जिन है, और ऊपर से भी निशान लगा लीजिए, कटिंग लगा लीजिए यानी कि। अब देखिए क्या करना है, स्लीव्स हमारी कटिंग हो चुकी है। अब इसको नापो कि ये हमारा बैक पोर्शन है, तो बैक पोर्शन से ही आर्म होल का नापा जाता है, कट से कट मिल गया, ठीक है। ये देखिए हमारी स्लीव्स पूरी बराबर आ गई है। अब इसको क्या करना है, इसको Four फोल्ड में मतलब कि डबल कर लीजिए इसको, एक ऊपर Four लेयर में ये हो जाएगा हमारी स्लीव्स। अब हमें इसे फ्रंट की छटाई करनी पड़ती है, तो कपड़ा अंदर से दोनों सीधी साइड होना चाहिए। जब भी आप फ्रंट की छटाई करें, कपड़े अंदर से सीधी साइड होना चाहिए, बाहर रॉन्ग साइड होना चाहिए, और हाफ इंच जितना आपने यहाँ से छटाई करनी है, ठीक है। इस चीज़ का ध्यान रखिए। तो हाफ इंच जितना आप यहाँ से छटाई कर दीजिए। करने के बाद ये आपकी स्लीव्स की कटिंग कंप्लीट है। अब आपने क्या करना है, तिरछी पट्टी गले के लिए काटनी है। इसके लिए मैंने वीडियो भी बनाई थी सेपरेट, तिरछी पट्टी और एक पट्टी कैसे कटिंग करते हैं, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन आई बटन में भी, भी दे दूँगी। तो तिरछी पट्टी पर ही कटिंग होती है, क्योंकि गला हमारा राउंड में होता है तो इसमें फिनिशिंग आती है, स्ट्रेट पट्टी की कटिंग नहीं होती है। तो आप अगर आप पट्टी लगा रही है तो एक एक इंच जितना ले लीजिए, ठीक है। इस तरीके से आपने तिरछी पट्टी कटिंग करनी है और इस तरीके से आपकी 38 साइज़ ब्लाउज की कटिंग रेडी है। आपको कौन-कौन से पार्ट चाहिए वो भी मैंने बता दिए हैं। वीडियो पसंद आती लाइक सब्सक्राइब कमेंट कीजिएगा। Thank you so much for watching my video. Bye.